आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel mom dad and baby में और आज हम लोग बात करने वाले हैं नारियल से पुत्र की प्राप्ति कैसे करें। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार नारियल के बीज का प्रयोग अनेक कार्यों को सिद्ध करने के लिए किया जाता है। नारियल का बीज भगवान शिव का आशीर्वाद माना जाता है तथा नारियल का बीज पुत्र का रूप माना जाता है। अगर सही विधि से नारियल के बीज का प्रयोग किया जाए तो निश्चित ही भगवान शिव का आशीर्वाद प्राप्त होता है और भक्तों की मनोकामना पूर्ण होती है और निसंतान दंपत्ति को अथवा पुत्र की कामना करने वाले लोगों को पुत्र की प्राप्ति होती है। पुत्र प्राप्ति के प्रयोग के लिए प्रातः नित्य क्रिया से निवृत्त होकर स्नान आदि करके स्वच्छ वस्त्र पहन लें। इसके बाद भगवान शिव के सामने बैठ जाएं और ओम नमः शिवाय मंत्र का एक माला जाप करें। और भगवान शिव सब फलों को देने वाले हैं, अर्थात उनसे अपने मन की बात कहें और मनोकामना को शीघ्र पूरा करने के लिए प्रार्थना करें। इसके बाद आप नारियल को शिवलिंग पर अर्पित कर दें। नारियल अर्पित करने के बाद आप शिवलिंग के सामने देसी घी का दीपक जलाएं। दीपक जलाने के बाद आप भगवान शिव के प्रिय मंत्र ओम नमः शिवाय का अधिक से अधिक श्रद्धा के अनुसार पाठ करें। अगर आपको नारियल का बीज उपलब्ध हो जाए तो आप भगवान शिव को नारियल का बीज अर्पित कर दें अथवा नारियल का बीज उपलब्ध ना हो इस स्थिति में आप शिवलिंग पर नारियल अर्पित कर सकते हैं। धर्मशास्त्रों में नारियल और नारियल के बीज अर्पित करने का विधान बताया गया है, लेकिन नारियल के बीज का अधिक महत्व होता है। नारियल अथवा नारियल का बीज अर्पित करने के बाद आप शाम को इसे गंगा जल में डालकर रख दें और अगले दिन यानी कि मंगलवार को प्रातः बीज और नारियल जो भी आपने भगवान को अर्पित किया है उसे हनुमान जी का ध्यान करते हुए निहार मुंह गाय के दूध के साथ सेवन करें। कोशिश करें कि आप नारियल के बीज को सीधे और साबुत ही निगल जाएं। नारियल का यह उपाय आपको सोमवार के दिन करना है। अगर आपने जल्दी में अथवा भूलवश प्रातः पूजा पाठ आदि कर लिया है तो आप शाम को भी इसका प्रयोग कर सकते हैं। इस वीडियो में दी गई जानकारी सामान्य मान्यताओं पर आधारित है। Mom dad and baby channel इनकी पुष्टि नहीं करता है। इन तथ्यों को अमल करने से पहले संबंधित विशेषज्ञ से संपर्क करें। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।